Hello everyone, welcome to KV teachers guild. So बच्चों, अभी हम डिस्कस करेंगे कक्षा चार हिंदी का एक Question Paper. ये KENDRIYA VIDYALAYA संगठन की अर्धवार्षिक परीक्षा का पेपर है। सिलेबस है आपका मन के भोले भाले बादल से लेकर दान का हिसाब तक। अभी प्रश्न देखते हैं। नीचे दिए गए पठित अनुच्छेद को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखिए। एक पैराग्राफ आपको दिया है जो आपकी पाठ्य पुस्तक के ही किसी पाठ का है। इसको फिर से पढ़ना है और इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। एक था राजा। राजा जी लकदक कपड़े पहनकर हजारों रुपए खर्च करते रहते थे, पर दान के वक्त उनकी मुट्ठी बंद हो जाती थी। राज्यसभा में एक से एक नामी लोग आते रहते थे, लेकिन गरीब, दुखी, विद्वान, सज्जन इनमें से कोई भी नहीं आता था, क्योंकि वहाँ पर इनका बिल्कुल सत्कार नहीं होता था। एक बार देश में अकाल पड़ गया, पूर्वी सीमा के लोग भूखे प्यासे मरने लगे। अभी प्रश्न देखते हैं, राजा किसके लिए रुपए खर्च करते रहते थे? तो राजा कपड़ों के लिए रुपए खर्च करते रहते थे। दूसरा प्रश्न है, राज्यसभा में किस तरह के लोग नहीं आते थे? तो राज्यसभा में गरीब, दुखी, विद्वान और सज्जन लोग नहीं आते थे। नेक्स्ट is, एक बार देश में क्या पड़ गया, क्या पड़ा? एक बार देश में अकाल पड़ गया। नेक्स्ट, अनुच्छेद को पढ़कर उचित शीर्षक दीजिए। अभी पाठ का शीर्षक दान का हिसाब है, लेकिन इस अनुच्छेद से वो पता नहीं लगता, तो आप लिख सकते हैं कंजूस राजा। कंजूस भी नहीं था क्योंकि अपने ऊपर तो वो खर्च करता था, स्वार्थी राजा। नेक्स्ट is, राजा की मुट्ठी कब बंद हो जाती थी? तो दान के नाम पर, दान के वक्त उनकी मुट्ठी, राजा की मुट्ठी बंद हो जाती थी। आगे है, अनुच्छेद से ढूंढकर विलोम शब्द लिखिए। सुखी, दुखी, खोल, बंद। अनुच्छेद में आए कोई दो विशेषण शब्द लिखो। विशेषण जो किसी की विशेषता बताते हों, जैसे लकदक, कपड़े कैसे थे लकदक, उसके बाद नामी, लोग कैसे थे नामी, या फिर सज्जन, गरीब, दुखी, विद्वान, ये सभी विशेषण हैं। अनुच्छेद से ढूंढकर वाक्य पूरा करो। पूर्वी सीमा के लोग खाली जगह मरने लगे, भूख से मरने लगे, भूखे प्यासे मरने लगे।
नेक्स्ट, लकदक शब्द से वाक्य बनाओ। लकदक का मतलब होता है चमकीला, बहुत सुंदर। सो लोग लकदक कपड़े पहनकर शादियों में जाते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित शब्दों का अर्थ अनुच्छेद से ढूंढ कर लिखो। राजा का दरबार अर्थात राज दरबार, सूखा अकाल। आगे है, अच्छा अभी दूसरा प्रश्न है, दिए गए अपठित अनुच्छेद को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखो। तो एक तो पठित आएगा, एक अपठित जो आपने पहले पढ़ा नहीं होगा। लता के दादाजी का एक बगीचा था। बगीचे में तरह तरह के पेड़ पौधे, बगीचा है, बगीचे में तरह तरह के पेड़ पौधे हैं। दादाजी पेड़ पौधों का पूरा ध्यान रखते हैं। वे रोज़ पौधों में पानी देते हैं, समय समय पर उसमें खाद देते हैं। उनके पौधों पर रंग बिरंगे फूल खिले हैं। दादाजी ने सब्जियां भी उगाई है। उन्होंने गाजर, मूली, टमाटर, पालक, गोभी, धनिया आदि अनेक सब्जियां उगाई है। दादाजी कहते हैं कि ताज़ा सब्जियां खाना सेहत के लिए अच्छा है। पेड़ पौधे हमारे मित्र हैं। प्रश्न है, बगीचा किसका है? तो बगीचा लता के दादाजी का है। बगीचे में क्या क्या है? बगीचे में फूल और सब्जियां हैं। नेक्स्ट, कौन पेड़ पौधों को का ध्यान रखते हैं? दादाजी। आगे है, बगीचे में कौन कौन सी सब्जियां उगाई गई है? सो बगीचे में गाजर, मूली, टमाटर, पालक, गोभी, धनिया आदि अनेक सब्जियां उगाई गई है। नेक्स्ट, पेड़ हमारे क्या है? पेड़ हमारे मित्र है। अनुच्छेद के लिए उचित शीर्षक दीजिए। शीर्षक हो सकता है दादाजी का बगीचा। अनुच्छेद से ढूंढकर शब्दों का अर्थ लिखो। वक्त, समय, उपवन, बगीचा। अनुच्छेद से इनके बहुवचन ढूंढकर लिखो। सब्जी, सब्जियां।
पौधा, पौधे। अनुच्छेद से दो नाम वाले शब्द लिखो। बहुत सारी सब्जियों के नाम आपको दिए, इन्हीं में से दो लिख दीजिए, गाजर, मूली, टमाटर, पालक। नेक्स्ट is अनुच्छेद से ढूंढकर दो विशेषण शब्द लिखो। सो विशेषण रंग बिरंगे फूल कैसे हैं? रंग बिरंगे, ये इनकी विशेषता बता रहे हैं। दूसरा ताज़ा, सब्जियां कैसी है? ताज़ा। नेक्स्ट, निर्देशानुसार उत्तर दीजिए। शब्दों का अर्थ लिखो। ज्ञान, ज्ञान मतलब होता है नॉलेज, तो समझ, जानकारी, कठिन, मुश्किल। नेक्स्ट, लिंग बदलो, नाना नानी स्त्रीलिंग होगा, मौसा मौसी। वचन बदलो, एक वचन है बगीचा, बहुत सारे होंगे तो बगीचे। भिंडी भिंडियाँ। मुहावरे का अर्थ लिखो। ईद का चांद, ईद का चांद होना अर्थात बहुत दिनों बाद दिखाई देना। पर्यायवाची शब्द लिखो। आसमान, आकाश, नभ, अंबर, गगन, बादल, मेघ एंड जलधर, वारिधर, जलद। तुक वाले शब्द लिखो, राइमिंग वर्ड लिखने हैं। फुलाए, रुलाए, सुलाए, तूफानी, शैतानी। विलोम शब्द लिखो। सवाल, जवाब, गोरा, काला। विशेषण शब्द पर रेखा खींचो। उधर सुंदर लड़की है, तो लड़की कैसी है? सुंदर, ये क्योंकि विशेषता बता रहा है उसकी, तो ये विशेषण होगा। कुत्ता तेज दौड़ता है, कैसा दौड़ता है? तेज, ये दौड़ने का विशेषण होगा। नेक्स्ट है काम वाले शब्द लिखो, कोई भी दो, जैसे खेलना और पढ़ना।
नाम वाले शब्द, गंगा, यमुना, ताजमहल, हिमालय, या फिर किसी पर्सन का नाम भी हो सकता है। सर्वनाम शब्द पर गोला करो। वह स्कूल जाता है, सो वह सर्वनाम है। वे मैदान में खेलते हैं, वे सर्वनाम है। वाक्य में प्रयोग करो। गपशप मतलब बातें करना। सो शिक्षक की अनुपस्थिति में जब टीचर नहीं था क्लास में, बच्चे गपशप करने लगे। नेक्स्ट है उपसर्ग लगाओ। उपसर्ग बोलते हैं जो शब्द के आगे लगता है। जन्म, सो जन्म के आगे अगर हम पुनः लगा दें, दोबारा से जन्म होना, तो ये बनेगा पुनर्जन्म। योग्य, अयोग्य, आ लगा दे तो फिर वो बिल्कुल ऑपोजिट ही मीनिंग हो जाता है उसका। नेक्स्ट है प्रत्यय लगाओ। प्रत्यय जो पीछे लगते हैं, फल में प्रत्यय लगाना है, सो फल प्लस हार, फलहार, फलाहार। बेबस, ई, बेबसी। सही क्रिया शब्द को चुनकर लिखो। क्रिया जो काम वाले शब्द होते हैं। विमला कॉलेज जाती है। शीला सभा में नाचती है। नेक्स्ट है अर्थपूर्ण शब्द लिखो। ग, डा और झ, झगड़ा। री क, री क, टोकरी या फिर कटोरी भी हो सकता है। सही शब्द पर गोला करो, पूर्ण करो। गोला करना है। सो फौजी होता है, इसमें फौजी सही है। नेक्स्ट है शन, शंटिंग। अच्छा, ये वो पापा जब छोटे थे, पापा जब बच्चे थे, समथिंग कुछ जो चैप्टर है उससे है दोनों ही शब्द। नेक्स्ट है सही अक्षर चुनकर शब्द बनाना है आपको। अ खाली जगह, क और न, अचकन, गपशप। नेक्स्ट अक्षर जाल से ढूंढकर शब्द बनाओ। अकबर, दिमाग, चौकीदार।
रबर भी हो सकता है। नेक्स्ट, जोड़कर लिखो रसोई प्लस घर, ये बनेगा रसोई घर। फल प्लस वाला, फल वाला। अनुनासिक शब्द लिखो, आंख, चांद। ई की मात्रा वाले दो शब्द लिखो। बकरी, रा पे ई की मात्रा है, और मछली। नेक्स्ट है त अक्षर से शुरू होने होने वाले शब्द लिखो। तरबूज और तालाब। अनुस्वार शब्द लिखो। अनुस्वार जो बिंदी लगती है ऊपर, अंगूर, लंगूर या फिर संतरा। वर्णमाला के अनुसार क्रम में लिखो। सो हिंदी वर्णमाला में सबसे पहले क आता है, कागज़, क, ख, ग, घ, इसीलिए उसके बाद घर आएगा। Then च, छ, ज, झ कोई नहीं है, ट, ठ, ड, अभी बचे हैं दो, द और त। तो त, थ, द, मतलब पहले त आता है बाद में द आता है, तो पहले हम तलवार लिखेंगे और बाद में दवात। नेक्स्ट नुक्ते वाले शब्द लिखो, जैसे जा में लगता है या फिर फा में लगता है। सो फसल और ज़मीन। नेक्स्ट है शब्द लड़ी बनाओ, जैसे कमल में लास्ट जो अक्षर है वो ल है, तो नेक्स्ट वर्ड आपको ला से लिखना है। लकड़ी, अभी ड से लिखेंगे, डरना, न से लिखेंगे नदी, द से लिखेंगे दान या दाल, ल से अच्छा दान लिखते हैं क्योंकि अच्छा ना भी आ चुका है वैसे, अच्छा ये लास्ट ही है दाल। नेक्स्ट सही क्रम में लिखो। स्कूल जाता है रोज़ राजू, सो राजू रोज़ स्कूल जाता है, इसको आप सही करके यहाँ पर लिख देंगे। नेक्स्ट है शुद्ध करो, अजकन, तो ये अजकन होता है। परिचय, रा पे छोटी की मात्रा होनी चाहिए थी, परिचय। वर्ण विच्छेद करो, भड़कीली, ये होगा भ प्लस ड प्लस क प्लस ई ल और ल पे बड़ी ई की मात्रा, भड़ की ली। कोशिश क ओ, फिर श पे छोटी ई की मात्रा है, श ई और श, कोशिश। अभी भाग ब, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखो। ले आओ कागज चमकीला, लाल हरा या पीला, सॉरी नीला पीला, रंग बिरंगे खूब, रंग बिरंगा खूब रंगीला, कैंची चुटकी हाथ चलाओ। ये नाव बनाओ वाली कविता है। ये पंक्तियाँ किस कविता से, इन पंक्तियों को किस कविता से लिया गया है? कविता का नाम है नाव बनाओ।
इस कविता के कवि का नाम लिखो। कविता के कवि है हरि कृष्ण दास, हरि कृष्ण दास गुप्त। नेक्स्ट is किन्हीं चार समुद्रों के नाम लिखो। सो, पांच जो महासागर है उनमें से चार के नाम आप लिख सकते हैं। Prashant, then Hind, Indian Ocean and Arctic और अटलांटिक। नेक्स्ट है तूफान क्या होता है? तेज हवाएं, तेज विनाशकारी हवाएं। ख्वाजा सरा ने कितने सवाल पूछे? किसी एक सवाल को लिखो। तो ख्वाजा सरा ने तीन सवाल पूछे थे, ने तीन सवाल पूछे। वो तीनों सवाल थे, एक तो कि संसार का केंद्र कहाँ है, दुनिया की आबादी कितनी है और आसमान में कितने तारे हैं। कोई भी एक सवाल आप लिख सकते हैं। आगे है बीरबल कौन था? सो बीरबल अकबर के दरबार में एक मंत्री था और वह कैसा था? वह बहुत बुद्धिमान था। दिनेश की माँ कौन सी मशीन चला रही थी? सो दिनेश की माँ सिलाई मशीन चला रही थी। नेक्स्ट is Dinesh के दोस्तों के नाम लिखो। दिनेश के दोस्त थे अनिल, सुनील, सुधीर और दीपक। नेक्स्ट is पापा क्या क्या बनना चाहते थे? तो सबसे पहले तो पापा चौकीदार बनना चाहते थे, उसके बाद आइसक्रीम वाला, उससे पहले वो चरवाहा भी बनना चाहते थे, शंटिंग वाला, कुत्ता और सबसे लास्ट में इंसान।
दोनों दोस्तों के नाम लिखो, वे कहाँ जा रहे थे? दोनों दोस्त आई थिंक ये जो दोस्त की पोशाक चैप्टर है उससे है। सो उसमें दोस्त थे नसीरुद्दीन और जमाल। और वो कहाँ जा रहे थे? एक बार वो अपने दोस्त के घर घर गए, पड़ोसी के घर गए, पड़ोसी के घर। अब है तीसरा भाग भाग स। छुट्टी मांगने हेतु अपने अध्यापक जी के नाम एक पत्र लिखो। सो पत्र आप लिखेंगे सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य जी, KENDRIYA VIDYALAYA, नाम, विषय, अवकाश या छुट्टी हेतु प्रार्थना पत्र। महोदय, सविनय निवेदन यह है कि मैं कल रात से ज्वर से पीड़ित हूँ या मुझे कल रात से बुखार है। डॉक्टर ने मुझे दो दिन आराम करने की सलाह दी है। अतः मैं दो सितंबर से चार सितंबर 2022 तक विद्यालय आने में असमर्थ हूँ। अतः मेरी आपसे प्रार्थना है, यहाँ पर तीन दिन होना चाहिए। अतः मेरी आपसे प्रार्थना है कि मुझे तीन दिनों का अवकाश प्रदान करें, इसके लिए मैं सदा आपका आभारी रहूँगा। धन्यवाद। नीचे आपका नाम, कक्षा और दिनांक। अगला प्रश्न है, नाव के बारे में अनुच्छेद लिखो। नाव के बारे में कुछ सेंटेंसेस आपको लिखने हैं क्योंकि ये फाइव मार्क का क्वेश्चन है, तो पाँच तो कम से कम आप लिखेंगे। नाव यातायात का एक साधन है, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है जो कि पानी में चलता है, यातायात का एक साधन है। यह नदियों और सागरों में चलती है शॉर्ट डिस्टेंसेस के लिए। यह लकड़ी की बनी होती है। नाव चलाने वाले को नाविक कहते हैं। और नाव पतवार से चलती है या फिर नाव का इस्तेमाल मछली पकड़ने के लिए भी किया जाता है, एक से दूसरी जगह जाने के लिए, सामान ले जाने के लिए या मछली पकड़ने के लिए। नेक्स्ट है, चित्र के बारे में पांच वाक्य लिखो। ये चित्र आपको दिया है, एक मार्केट की पिक्चर है, तो यह एक बाज़ार का चित्र है। लोग सामान खरीद रहे हैं, विक्रेता सामान बेच रहे हैं। ओके, इसी तरीके से फाइव सेंटेंसेस आप लिख देंगे। चलिए, इसी के साथ ये क्वेश्चन पेपर ओवर होता है। Thank you so much for watching.